Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. LT Grade नई शिक्षक भर्ती के संबंध में लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है दोस्तों। जो समकक्ष अर्हता वाला मामला फंसा हुआ है बीएड का, ये जल्द क्लियर होने वाला है। सरकार अब एक्टिव मोड में दिख रही है, जिस प्रकार से लोकसभा के नतीजे आए हैं उत्तर प्रदेश में। तो आप लोग दोस्तों अपनी तैयारी करते रहिएगा, क्योंकि जैसे ही बीएड की समकक्ष अर्हता मामला क्लियर होता है, LT Grade का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। कुछ समय पहले छात्रों की वार्ता हुई थी बीपीएससी के अधिकारियों से, उन्होंने कहा कि हमको शासन से जैसे ही पत्र मिलेगा समकक्ष अर्हता संबंधी, उसके एक सप्ताह के भीतर भीतर हम विज्ञापन जारी कर देंगे। तो जो पदों की संख्या है वो बहुत ही अच्छी खासी है। 6000 पदों का अधियाचन काफ़ी पहले यूपीपीएससी को मिला हुआ था, सबको पता है। नए भी कुछ पद आए हैं, ये जानकारी निकल कर आ रही है, और 10,000 के आसपास LT Grade की नई भर्ती होने वाली है। तो बहुत अच्छी खबर है दोस्तों। ऐसे जो विज्ञापन हैं वो 4-5 साल में एक ही बार आ पाते हैं। LT Grade का पिछला विज्ञापन 2018 में आया था 10,768 पदों पर, उसके बाद विज्ञापन आ नहीं पाया। अब इस साल भर्ती होने जा रही है, मान कर चलें अगस्त तक, अगस्त सितंबर तक ये नया विज्ञापन आने वाला है। तो आपको अब लग जाना होगा अपनी तैयारी में, जो भी छात्र इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे। एलिजिबिलिटी आपको पता होगा, ग्रेजुएशन प्लस बीएड, सीटेट वगैरह की आवश्यकता, टेट की आवश्यकता नहीं होती है। संबंधित विषय में ही आपका स्नातक होना चाहिए और फिर बीएड होना चाहिए। आयु सीमा 21 से लेकर 40 साल है और इसमें प्री और मेंस होगा इस बार, ये भी जानकारी निकल कर आ गई है। इंटरव्यू पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं होगा, लेकिन प्री और मेंस इसमें इस बार कराया जाएगा। एग्ज़ाम में आपका विषय तो पूछा ही जाएगा, इसमें जीएस भी पूछा जाता है, इस बार भी वो चीज़ आपकी देखने को मिलेगी। और प्री में क्या आएगा, मेंस में क्या आएगा, इसके बारे में आपको जल्दी मैं जानकारी दूंगा। अभी फ़िलहाल इस संबंध में अपडेट नहीं मिल पाई है। सरकार काफ़ी एक्टिव मोड में है, तो आपको भी अब एक्टिव हो जाना चाहिए। हालांकि बहुत सारे बच्चे ये कह रहे हैं कि सिर्फ खबरें न्यूज़पेपर में ही आ रही हैं, टीवी न्यूज़ में ही दिख रही हैं कि ये हो रहा है वो हो रहा है, एग्जैक्टली कुछ होता हुआ दिख नहीं रहा है, बस होगा होगा, भर्ती आएगी आएगी, यही चल रहा है। तो दोस्तों अभी कुछ दिन तक ये चलेगा, ठीक है। अभी जून जुलाई तक ऐसे ही खबरें आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन जुलाई के बाद कुछ नोटिफिकेशन, कुछ नए विज्ञापन आपको देखने को मिलेंगे। नया आयोग भी जुलाई में रेडी हो जाएगा, अगस्त सितंबर तक। फिर लंबित परीक्षाएं 2022 वाली असिस्टेंट प्रोफेसर और टीजीटी पीजीटी नए आयोग से कराया जाएगा। अगले साल यूपी टेट और कुछ नए विज्ञापन भी नए आयोग से देखने को मिलेंगे। फिलहाल कार्रवाइयाँ ही हो रही हैं, इस वजह से अभी आपको एग्जैक्टली विज्ञापन देखने को नहीं मिलेगा। अगस्त या उसके बाद ही आपको एक्शन देखने को मिलेगा। पहले तैयारियाँ कंप्लीट हो जाएंगी तो ही जाकर कोई विज्ञापन आपको निकलता हुआ दिखेगा। तो यही कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी आप सभी लोगों के लिए। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.